इन दिनों एक वेब सीरीज scam 2003 the telgi story ने मनोरंजन की दुनिया में हंगामा भरपा रखा है। ना सिर्फ ये वेब सीरीज हिट हुई है बल्कि नए रिकॉर्ड्स भी बना रही है। और आज इसी सीरीज के राइटर संजय सिंह हमारे साथ जुड़ चुके हैं। Welcome Sanjay ji on Jagran dot com.
धन्यवाद वंशिका।
मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि ये वेब सीरीज क्या है और इसके पीछे की कहानी क्या है, हमें ये बताइए।
आ, देखिए वेब सीरीज का मैं बता दूं, एक तो जबरदस्त रिस्पांस मिला हुआ है, आ, तब भी छोड़े मैं कहानी बता देता हूँ। ये भारत के सबसे बड़े स्कैम्स में से एक स्कैम है। मतलब जब भी इस स्कैम्स का इतिहास लिखा जाएगा इंडिपेंडेंट इंडिया के, तो टॉप के पाँच स्कैम में से ये आएगा, जिसमें एक फल बेचने वाला बंदा जो ट्रेन में फल बेचता था वो कैसे मुंबई में आता है और उसके बाद में फर्जी स्टैंप और stamp paper छापने का धंधा शुरू करता है, जो जो आगे जाके तकरीबन 30,000 करोड़ से ज्यादा का हो जाता है। और हर जगह पे उसके local politician, local police officer, local underworld से उसके संबंध होते हैं। और जैसे जैसे उसका मामला खुलता है तब जाके तकरीबन 12-13 बड़े पुलिस वाले गिरफ्तार होते हैं, पॉलिटिशियंस की गिरफ्तारी होती है, बड़े राजनेताओं की कुर्सी जाती है। तो ये उसने स्कैम किस तरह से पूरे किया और सारे देश में उसने किस तरह से उसने जो फैलाया है, ये कहानी उसके ऊपर है। और खास इंटरेस्टिंग बात उसमें ये भी थी कि वो जो स्टैम्प छापता था उसके stamp paper में और सरकारी stamp paper में फर्क करना बिल्कुल नामुमकिन की तरह था, क्योंकि उसने जो सरकारी मशीनरी मशीन जो हासिल हुई थी, जो उसने मतलब में कबाड़ में उसने ऑक्शन में खरीदी थी और जिसे तोड़कर बेचना चाहिए था, लेकिन उसने सिक्योरिटी प्रेस जो था, इंडियन सिक्योरिटी प्रेस के अधिकारी को साथ में मिलाकर उसने ये जो मशीनें खरीद ली थी और बाद में सेम जगह की इंक भी लेता था, सेम जगह के पेपर भी लेता था और एक, एक बहुत लंबा चौड़ा कारोबार पूरे देश में इसने फैला दिया था। उसके पास पैसों का इतना हिसाब था, मतलब बेहिसाब पैसे थे कि उस कहा जाता मुंबई के एक बार में एक डांस बा, बार डांसर पर उसने उन्नीस सौ निन्यानवे दो हजार में एक रात में चौरासी लाख रुपए के ऊपर उड़ा दिया।
अ, सर, ये आपने किताब लिखी, लेकिन इसकी बात वेब सीरीज तक कैसे पहुँच गई?
देखिए, किताब मैंने लिखी थी 2003-2004 में। उसके बाद हुआ ये कि आ, साल 2019 के अक्टूबर में सोनी लिव के जो लोग थे, स्टूडियो नेक्स्ट उनका जो प्रोडक्शन हाउस है, उसके लोग आए थे मुझे ढूंढते हुए, मिलते हुए। मैं तब किसी एक न्यूज़ चैनल में काम कर रहा था और वहाँ का रेसिडेंट एडिटर था। तो वहां से उन्होंने मेरे साथ में बातचीत थी, वो शुरू की थी। और ये वो वक्त था जब स्कैम 1992 जो फ्रेंचाइजी का पहला एडिशन था वो बाहर नहीं आया था। और उन्होंने उसके बाद में काफी लंबी बातचीत वगैरह हुई, मैंने मैं लेकर भी गया उनको अलग-अलग जगहों पर तेलगी से जुड़े मामले जिन्होंने कवर किए थे या वकील थे या पुलिस अधिकारियों से मुलाकात वगैरह कराई। और फिर उन्होंने तय किया कि इस पर वो सीरीज बनाएंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली साल 2020 के अंदर मार्च अप्रैल में जब साइन होना था तब कोविड की फर्स्ट वेव आ गई थी। और उसके बाद उन्होंने इंतजार किया कि एक बार स्कैम 1992 रिलीज हो जाए, फिर उन्होंने उसके बाद में टाई अप किया और उसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट थी वो की। असल में से एक साल पहले ही आ जाना चाहिए था, लेकिन कोविड के वजह से जो दो वेव्स आई थी बड़ी, उसमें बहुत सारी चीजें डिले हुई थी, उसमें ये भी डिले हो गया था। और इंटरेस्टिंग पूरा रहा था मेरे लिए, बिकॉज लोगों को समझाना मुश्किल था। हम उस, वो जूम मीटिंग्स का दौर हुआ करता था उस जमाने में, क्योंकि लॉकडाउन था, तो राइटर्स की टीम होती थी जो स्क्रीन प्ले लिखते थे, उनको समझाना पड़ता था कि कैसे स्कैम था, कैसे उसने एक एक चीजें का स्कैम में की थी और कैसे उसका स्कैम और असली stamp paper, सरकारी stamp paper में फर्क करना बहुत मुश्किल था। एक लंबा खासा मीटिंग्स का दौर चला, जिसमें एक बार उन ज, स, मैं समझाने में जब कामयाब रहा कि स्कैम क्या था, उसके बाद में जो वेब सीरीज थी वो उसका निर्माण वगैरह हुआ और बहुत अच्छे तरीके से वो वेब सीरीज भी बनी है। इनफैक्ट मुझे बताया गया कि one of the most seen actually web series on Sony LIV में उसका शुमार हो गया है।
जी जी। अ, जी सर, अ, लेकिन पहले से ही गूगल पर इसका कंटेंट तो सब कुछ मिल जाएगा, बट आपने वेब सीरीज में ऐसा क्या नया दिखाया गया है?
देखिए, आप गूगल पे भी जो भी कंटेंट देखेंगे, मैंने गूगल पर देखा है या यूट्यूब पे भी बहुत सारे वीडियोस देखे हैं, उसमें ज्यादातर चीजों के जो स्रोत है वो मेरी ही किताब है 2003 और 2004 की। ये अलग बात है कि जो लोग वीडियोस बनाते हैं या ऐसे डालते हैं वो लोग आ, क्रेडिट हमेशा देते नहीं हैं। तो स्कैम के बारे में देखिए समझाना बहुत एक्चुअली जरूरी था कि ये कैसे हुआ।
जी।
बाकी लोग ने जो डाला और मेरे डालना, मैं जो लिख रहा हूँ उसके बीच में फर्क देखिए, ये समझिए, ये ऐसी बात नहीं है कि साल 2003-4 में कोई क्रिकेट का मैच हुआ और उसकी हाईलाइट देखकर कोई 2016, 17 या 20 में कमेंट्री कर रहा है और उसके बाद कमेंट्री कर रहा है। मेरा फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस था कि जब ये मैच हो रहा था उस वक्त मैं उस दौर में मौजूद था, उस क्रिकेट स्टेडियम में मौजूद था, उस ग्राउंड पे मौजूद था और इनफैक्ट उस पिच पर मैं मौजूद था जहाँ पे खेल चल रहा था। यहाँ यहाँ तक था कि मेरी रिपोर्टिंग के तंग आके और मेरी रिपोर्टिंग में जब मैंने सवाल पूछा था तो महाराष्ट्र के पूर्व उप मुख्यमंत्री और गृह मंत्री ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुझे कहा था कि तुम्हें ऐसे कोई सवाल पूछेगा तो मैं चप्पल उतारूंगा। और इसमें मेरी जो रिपोर्ट थी उसके हिसाब से एविडेंस के तौर पे हर चीजें गई थी। आपको अब जो मिल रहा है गूगल पे शायद जो कंटेंट होगा या आ, बाकी जगह पे यूट्यूब पे जो कंटेंट है वो बहुत आधा अधूरा और उसमें आ, सब मिल जाएगा, पर उसके जो आपको माइक्रो डिटेल जो चाहिए, जो छोटी छोटी चीजें उसमें जो चाहिए होती जिससे आपको पता चलता है कि किसी ने इतना बड़ा स्कैम कैसे कर दिया, ये उस दौर का। और उस दौर में मैं आपको बताऊं तो 2003-4 में गूगल, व्हाट्सएप या यूट्यूब और इस तरह के कुछ चीजें मौजूद नहीं थी। एकमात्र कोई डॉक्यूमेंटेड किताब थी, वो मेरी लिखी हुई जो किताब थी वही एक किताब थी जिसके आधार पर था। तो मेरा जो फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस था, जो उसमें जिस हिसाब से मैंने धमकियां सुनी, जिस हिसाब से संघर्ष मेरा रहा, लोगों को समझाने में जो तकलीफ वगैरह आई, अलग-अलग तरह के प्रलोभन आ दिए गए, उस सबसे जूझते हुए हमने ये किया था।
अ, सर, अब जब ये वेब सीरीज आ गई है और इतने बड़े लेवल पर ये देखी जा रही है, अ, तब क्या किताब, अ, जब किताब पर क्या इसका नेगेटिव असर होगा? आपको क्या लगता है?
हाँ।
देखिए, मुझे नहीं लगता है कि वेब सीरीज आ गई है तो किताब पे नेगेटिव असर होगा। इनफैक्ट कॉन्ट्ररी की आ, उसका जो है एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते तो उसका फायदा ही होगा। मुझे एक सिंपल तरीके से आपको बताने दीजिए कि अगर हम एक तरफ बिरयानी खाते हैं और एक तरफ चिकन करी और राइस खाते हैं, अगर आप देखा जाए जो बनाने की जो चीजें हैं उसमें लगभग चीजें सेम ही हैं। वही चिकन होगा, वही राइस होगा, लगभग वही मसाले वगैरह होंगे, वही तेल घी होगा, ये तमाम चीजें लगभग वही होगी, लेकिन इसको बनाने के जो तरीके होते हैं अलग होते हैं। और I am sure कि आप या बाकी जो लोग कहीं जाते हैं खाने में बूफे में लेते हैं, तो अगर ये दोनों चीजें हैं तो उसी प्लेट में थोड़ी सी बिरयानी भी लेंगे और थोड़ी सी चिकन करी राइस भी लेंगे। तो ये उस तरीके से कि किताब आपको एक अलग चीज पर लेके जाती है। किताब is much more factual account और आपको माइक्रो जो डिटेल्स होती है वो बताती है। किताब का एक अपना पाठक वर्ग होता है, वो अलग होता है, वेब सीरीज का अपना एक अलग दर्शक वर्ग होता है। दोनों कहीं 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 पे शायद ओवरलैप करते होंगे, सर्टन एरिया कॉमन ही होगा, लेकिन दोनों एक दूसरे के प्रति एक अलग तरह की जिज्ञासा जा, जागृत करते हैं कि जो वेब सीरीज देखने वाले बहुत सारे लोग हैं जिनको लगता है कि और माइक्रो डिटेल शायद हमको पता होनी चाहिए थी क्या चीजें कैसी हुई, तो वहाँ वो जो लोग हैं वो किताब भी पढ़ते हैं। जिन लोगों ने किताब पढ़ी है, इनफैक्ट किताब पर ही बेस्ड वो वेब सीरीज है, तो ऑब्वियसली वेब सीरीज की तरफ भी जाते हैं।
जी।
तो कहीं भी मेरे ख्याल से एक दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचाते, इनफैक्ट कॉम्प्लीमेंट करते हैं।
जी सर, और अ, मैंने देखा है कि इसका जो अपडेटेड एडिशन है जो बुक का है वो पहले भी आ चुकी है और आपने फिर से इसका एडिशन निकाला, तो दोनों में क्या डिफरेंस है और जो आपने अब जो आपने बुक निकाली है थोड़े टाइम पहले उसमें क्या नया है?
आ, देखिए 2003-4 में मैंने जो किताब निकाली थी वो ये किताब थी, आ, ये उसका कवर पेज था। और उसके बाद में हुआ ये कि वो किताब 2004 में छपी थी, फर्स्ट एडिशन था। 2004 से लेके 2017 जब तक तेलगी जीवित रहा, उस दौरान भी बहुत सारे डेवलपमेंट्स वगैरह हुए, तो वो डेवलपमेंट्स को भी कहीं ना कहीं करना था। तो पिछली किताब के मुकाबले इनफैक्ट डबल कंटेंट है, ज्यादा की जानकारियां हैं और काफी अपडेटेड इंफॉर्मेशन है। तो उसी वजह से हिंदी, मराठी और अंग्रेजी में ये जो किताब है वो निकाली गई थी कि लोगों को पता चले। पिछली किताब के, के अलावा इस बार यह है कि पिछली किताब छपने के बाद मेरी तेलगी से दो बार व्यक्तिगत तौर पे जो मुलाकात हुई थी उसका भी जिक्र उसमें है। और एक दो, एक जो उसका ये टेस्ट हुआ था, नार्को टेस्ट हुआ था, जो पिछली किताब में नहीं आया था बिकॉज वो 2006 में सामने सामने आया था, तो उसके बारे में भी डिटेल में जानकारी है कि किस पॉलिटिशियन का नाम उसने लिया था और उसके बाद में उस मामला के आगे का क्या हुआ, आगे बात बढ़ी या नहीं बढ़ी या रफा दफा हो गई, तेलगी का आखिरकार अंत किस तरीके से हुआ, कैसे उसकी डेथ होती है। उसकी डेथ को लेके भी बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी हुई थी। क्या जैसे वो एक तो जिस तरह से अस्पताल में पहुंचा था उसके पीछे के बहुत आ, अलग सनसनीखेज कारण थे, और डेथ होने के बाद भी जब उसके पार्थिव शरीर को लेके जाया जा रहा था उस दौरान भी बहुत अलग तरह का विवाद वगैरह पैदा हुआ था। तो ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो आपको किताब के अंदर आ, मिल जाएगी और असली नामों के साथ मिलेंगी।
अ, तो सर ये वेब सीरीज काफी हिट जा रही है, लोगों को काफी प्यार मिल रहा है सीरीज को लेके, तो आपको कैसा क्या फीडबैक मिला?
जी बहुत आ, बिल्कुल अच्छा, बहुत अच्छा फीडबैक मिला। सडनली मेरा आ, मतलब मैं पिछले चार पाँच दिनों से अपने आप को सेलिब्रिटी फील करने लगा हूँ और मेरे ख्याल से थोड़े दिनों तक और भी फील करूँगा कि जिस हिसाब से व्हाट्सएप पर या सोशल मीडिया पे जिस हिसाब से मैसेजेस आ रहे हैं और जिस तरीके के चीजें हैं।
<laughs>
और इनफैक्ट इसके अलावा मैंने तीन किताबें और लिखी, उन तीनों पर भी वेब सीरीज बन रही है। तो ऑलरेडी लोगों को या परिचित लो जो लोग थे उनको तो पता था, लेकिन हम पब्लिक एट लार्ज की जब बात करते हैं तो उनके लिए एक अलग तरह की इंफॉर्मेशन जाती है।
जी।
जब आप वेब सीरीज आती है तो एकदम शुरुआत में ही क्रेडिट टाइटल्स के अंदर आपका जब नाम आता है, आपकी किताब का नाम आता है, तो एक अलग तरह का रिस्पॉन्स मिलता है। क्वाइट हैप्पी मतलब।
सर आपको क्या एक्सपेक्टेड था कि ये वेब सीरीज इतनी लोगों को पसंद आएगी और इतनी हिट जाएगी OTT प्लेटफॉर्म पर?
हाँ, देखिए, सोनी लिव पर जो उसका फर्स्ट सीजन आया था scam 1992 the Harshad Mehta story, वो जिस आ, मतलब one of the most seen और सबसे ज्यादा हिट वेब सीरीज में अब तक रही, अगर हम पूरे वेब सीरीज का ही इतिहास उठा के देखें पिछले तीन से चार साल का, तो लोगों को बहुत लंबे वक्त से इंतजार था। इनफैक्ट जब उसका पहला टीजर आया, प्रोमो भी नहीं, जब पहला टीजर आया था तब मैंने देखा था कि तकरीबन अठारह घंटे के अंदर एक करोड़ से ज्यादा व्यूज उसके टीजर के हो गए थे। ढाई करोड़ लोगों ने तीन से चार दिनों में सिर्फ टीजर देख लिया था।
जी जी।
तो वहाँ से आपको थोड़ा सा अंदाजा हो जाता है कि लोग कितने उत्सुक थे कि उसका जो सेकंड सीजन है वो कब आएगा, कि किस तरह से नए वाले में क्या होगा। पिछला वाला जो था वो पांच हजार करोड़ का स्कैम था, तो ये वाला है तीस हजार करोड़ का जो स्कैम होगा, इसमें क्या अलग चीजें होगी। तो तेलगी तो स्कैमस्टर नहीं था, उसने एक हत्या भी हत्या भी की थी, उसका भी उस पर मुकदमा चला हुआ था। उसने बॉलीवुड में भी पैसे इन्वेस्ट किए हुए थे, ये भी किताब के अंदर मैंने रखा है कि बॉलीवुड में उसने दो फिल्मों का निर्माण किया था और वो दोनों फिल्में फ्लॉप हो गई थी, तो वो उसकी जानकारी भी इसमें है। और एक बहुत बड़ी मशहूर फिल्म आई थी जिसमें गोविंदा, सोनाली बेंद्रे थे और महेश मांजरेकर ने जिसका निर्देशन किया था, जिस देश में भारत गंगा रहता है, उस फिल्म का भी साउथ में उसने डिस्ट्रीब्यूशन किया था।
जी सर।
और उसे बॉलीवुड में जो इन्वेस्टमेंट उसने किया था उसमें काफी उसको लॉस बहुत ज्यादा हुआ था। और एक तरह से किताब में मैंने बताया कि ये आदमी जिसने सब जगह सबको चूना लगाया है, उसको एक ही जगह चूना लगा है, जो उसे एक जगह चीट किया गया था वो बॉलीवुड में, कि बॉलीवुड में उसका पैसा उसने इन्वेस्ट किया, उसका पैसा डुबो दिया गया। तो वो भी किताब में है। तेलगी का अपने आप में बताया कि बहुत इंटरेस्टिंग एग्जिट प्लान था। उसने कई जगह पे, जैसे मध्य प्रदेश में एक दो कंपनी फॉर्म की थी जिसमें सूरत सूरन एलिफेंट एम जो होता है होता है उसको गल्फ में एक्सपोर्ट करने का, क्योंकि उस सब्जी की शेल्फ लाइफ बहुत होती है। सोयाबीन ऑयल के भी उसने कंपनी ओपन की थी। तो उसका एक प्लान था कि जैसे धीरे धीरे करके वो व्हाइट कॉलर बिजनेस में आ जाएगा और अपना जो स्कैम वाला जो धंधा है, घोटाला है, उससे किनारा कर लेगा और देर सबेर से पॉलिटिक्स में आके सेटल होने की उसकी होती। तो सारे, लेकिन जब मैंने सारे ढूंढ के निकाले तो उन कंपनियों के नाम से लेके हर चीज उसका हमने ढूंढ के निकाली थी और बताया था। अगर वो कुछ चीजें और नहीं हुई होती आगे पीछे, हो सकता था कि तेलगी का प्लान, एग्जिट प्लान तय हो गया होता और ये सब चीजें नहीं होती, शायद वो आज की, कहीं किसी राज्य की विधानसभा में या देश की संसद में भी बैठा हो सकता था। लेकिन एक पर्टिकुलर पॉइंट था जिसके ऊपर पूरा आ, खेल घूम गया और उसके बाद जो हुआ वो हिस्ट्री है और तेलगी किस तरह से पूरा एक्सपोज हो गई।
तो सर क्या हमें इसका फिर और दूसरा पार्ट देखने को मिलेगा? क्या तेलगी का और कोई नया पार्ट आएगा या हमें फिर कुछ नया स्कैम देखने को मिलेगा?
आ, देखिए तेलगी का जो वॉल्यूम वन जो है अभी जो रिलीज हुआ है, वॉल्यूम वन रिलीज हुआ है और जल्दी वॉल्यूम टू है वो आएगा नवंबर महीने के अंदर।
जी।
और वॉल्यूम टू के अंदर आपको आ, जैसे उसका जो स्कैम था आ, वो और कैसे फैला और पॉलिटिशियन तक कैसे फैला वो होगा, जिसमें आ, मेरा भी किरदार है, जिसमें एक अभिनेता है गोदान कुमार, उन्होंने मेरा किरदार भी निभाया हुआ है। और उसकी उस, उसके अंदर हाँ, किस तरह से मैंने पूरे स्कैम को एक्सपोज किया था, एक एक करके रिपोर्ट्स किस तरह से हासिल की थी और कैसे स्कैम वगैरह एक्सपोज हुआ, उस दौरान में मेरे क्या क्या संघर्ष वगैरह रहे थे, वो वॉल्यूम टू जो अपना आ रहा है नवंबर में उसमें देखने में मिलेगा।
तो एनी अपकमिंग प्रोजेक्ट्स जो आपके आने वाले हों?
देखिए तीन तेलगी वाले के अलावा तीन और जो किताबें मैंने लिखी हुई है इस पे वेब सीरीज बन रही है। एक मैंने लिखी हुई थी किताब, वो थी शीना बोरा हत्याकांड, जो बहुत चर्चित हत्याकांड हुआ था, आप लोग जानते होंगे।
जी जी। हम्म।
उस पर एक किताब लिखी, उस पर एक वेब सीरीज बन रही है। उसके अलावा एक भारत के सबसे अमीर आदमी के घर के बाहर जो विस्फोटकों भरी गाड़ी मिली थी और उसके पीछे कैसे पुलिस वालों का हाथ था, उस पर मैंने एक किताब लिखी है, उस पर भी ये वेब सीरीज निर्माणाधीन है। और एक नाइनटीन सेवेंटी एट के आसपास बहुत फेमस क्रिमिनल हुए थे रंगा बिल्ला, उन रंगा बिल्ला के ऊपर भी एक मैंने क्या किताब लिखी, तो उस पर भी वेब सीरीज है। तो आपको ये 2024-25 में आ, तीन वेब सीरीज हैं आ, मेरी किताब पे बनी हुई, वो भी आपको देखने में मिल जाएगी। और साथ ही कुछ और किताबों पे भी काम चल रहा है, जैसे वो पूरी होते जाएंगी वैसे वैसे इसके बारे में चर्चा कर सकते हैं।
<laughs> जी सर, तो अ, काफी अच्छा लगा आपसे बात करके और आई विश कि स्कैम 2003 को और दर्शकों का प्यार मिलता रहे और ऑलरेडी इतनी धूम मचा रही है OTT प्लेटफॉर्म पे और, और काफी ज्यादा ये वेब सीरीज धूम मचाए और काफी ज्यादा हिट हो। और thank you so much Jagran dot com के साथ जुड़ने के लिए।
Thank you Vanshika, thank you Jagran.